निजी बैंकों ने अगर notebandi के बाद गड़बड़ी करी है या बैंक मैनेजर ने करी है या उनके कर्मचारियों के साथ मिलके करी है तो इस पे कार्रवाई होनी चाहिए और इस पे जो दोषी पाया जाए उसे सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए।
जो नोट जो बंदी करे ना गवर्नमेंट मोदी जी, ये बिल्कुल गलत है। ये जो परेशानी हो रही है गरीब लोग को, जो लेबर लोग को।
चलिए खंडेला साहब का रुख करते हैं। जीडीपी 225 लाख करोड़ की, 75 लाख करोड़ रुपए काले धन का हिस्सा, 150 लाख करोड़ रुपए सरकार के मुताबिक जो ऑथेंटिक मनी है उसका हिस्सा। उसके बावजूद अगर बैंकों की बात की जाए तो 12 लाख करोड़ से ऊपर जो पैसा है, जो रनिंग इकोनॉमी है उसका हिस्सा है, वो पहुंच चुका है 84-85%। क्या झोल है इस अर्थशास्त्र का?
देखिए अश्विनी जी, ये जो है तर्क वितर्क की बात अब तो रही नहीं है, अब यथार्थ की बात रही है।
हम्म हम्म
यथार्थ की आप ये समझिए कि आपके जो वित्त राज्य मंत्री मेघवाल जी हैं वो ये कह रहे हैं जीडीपी 2% बढ़ जाएगी।
हम्म
अब मैं इसके ऊपर तरस खाऊं, रोऊं या चिल्लाऊं, क्या करूं? मतलब ऐसे ऐसे मंत्री हैं जिनको
हम्म
अर्थ का पता नहीं, शास्त्र का पता नहीं, 2% बढ़ जाएगी, और दूसरे लोग कह रहे हैं 2% घटेगी, मैं कह रहा हूं आधी रह जाएगी। एक बात मैं कह रहा हूं, मेरी जो वास्तव में चिंता की बात है ना
हम्म
वो ये है कि land, labour, capital, enterprise, management, ये सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो है वो डंप हो रहे हैं, यानी कम हो रहे हैं।
हम्म
तो कम हो रहे हैं, जीडीपी कैसे जाएगी ऊपर?
हम्म सवाल है बिल्कुल।
सॉरी, इस बात को भी मैं जब मान लेता हूं, लेकिन सवाल ये आ रहा है कि Black Money निकालने के लिए ये Demonetization किया गया। अब केंद्रीय मंत्री क्या कहते हैं, नोट पलट योजना है, तो ये सरकार पलट योजना नहीं है क्या? दूसरी बात मैं कहना चाह रहा हूं,
आप पानी लीजिए, मैं आता हूं आपसे। दीपक गौड़ जी हैं हनुमानगढ़ से, उनसे बात कर लेते हैं। गौड़ साहब नमस्कार, बताएं।
नमस्कार सर। जी, ये notebandi का जो मोदी जी ने किया था ना, इन्होंने प्राइवेट बैंक वालों ने इसमें बहुत बड़ी धांधली की है जी।
हम्म हम्म
और जनता का जो भी था पैसे वगैरह था ना।
आवाज धीमी है आपकी, काफी धीरे साउंड कर रही है दीपक जी। चलिए, तकनीकी खामी है, नहीं बात हो पाई। शंकर जी फिर से आपका रुख करता हूँ। पहले नंबर पर यूपी, दूसरे नंबर पर बिहार, बंगाल और तीसरे नंबर पर राजस्थान है जनधन खातों में, जहां पर बड़े पैमाने पर अघोषित पैसा जमा हुआ। जो खाते खाली थे अचानक उनमें करोड़ों रुपए जमा हुए। इस बात पर क्या सरकार एक्शन लेकर जो आम आदमी है जिसने टैक्स पे किया है उसके साथ इंसाफ कर पाएगी?
देखिए, सुरेश जी बार बार में कह रहे थे कि भाई काला धन वो पहले भी तो पड़ा था, वो सारा का सारा तो बैंकों में जमा हो गया, तो फिर वो पड़ा था तो उसी के ऊपर छापा मार लेते। जब कभी भी अपन राजस्थान में देखते हैं, जब कभी भी शेर का शिकार करना होता है उसको तो पाड़े का लालच देना पड़ता है। एक पाड़ा उसके बांध देते हैं पेड़ के, फिर वो पाड़े को खाने के लिए शेर आता है और वो मचान बांध करके बैठे होते हैं और शिकार कर लेते हैं। तो जब तक आदमी को कोई लालच नहीं देगी सरकार, तब तक वो लोग ये सारा पैसा निकाल करके लाते क्या? ये पहले तो 4.5-5 करोड़ लाख करोड़ रुपये से ज़्यादा पैसा नहीं था, आज 14.5 करोड़ रुपये लाख करोड़ रुपये पैसा कहाँ से आ गया? वो सारा का सारा निकल कर बैंकों में आया ना सिस्टम में। अब उसकी जांच होगी, जब पता लग जाएगा जन धन खानों में कितना पैसा जमा हुआ है, किसका हुआ है। 50 लाख रुपये जिस आदमी की औकात 5,000 रुपये की नहीं है, उसके खाते में 50 लाख रुपये जमा हुआ है। आज मैं सुबह ही एक आर्टिकल पढ़ रहा था, जो 50 लाख रुपये एक आदमी ने जमा कराए हैं वेस्ट बंगाल में, वो न तो निकाल सकता पैसे और उसको हिसाब देना पड़ेगा, वरना पैसा सरकार का होगा। भाई 85% तो टैक्स है ही ना उसके ऊपर, और जुर्माना और पेनल्टी और जो प्रोसिक्यूशन है वो अलग है। तो 85% पैसा आएगा तो वो सरकार का हो जाएगा, कि उसके पास तो कोई जवाब है नहीं कि किसका पैसा है। तो इसलिए जनधन खातों की जब जांच होगी बड़े बड़े अकाउंट्स की, तो निश्चित रूप से इसके अंदर पैसा सरकार के पास है।
लोग चाह रहे हैं कि ये बातें सरकार निकालकर भी सामने लाए। जिस बात का जिक्र किया शुरुआत में खंडेला साहब ने कहा महेश भाई वाला गुजरात का किस्सा, अब उस मामले में क्या है, कोई अपडेट नहीं आ रहे हैं, ऐसे हालात में क्या किसका पैसा है?
नहीं, अपडेट नहीं आ रहा, समझे नहीं। महेश शाह को उसको अरेस्ट कर रखा है। अब वो जो भी डिटेल आएगी किसका पैसा है नहीं है, वो तो पैसा दिया थोड़ी है, वो तो डिपार्टमेंट की, मैं मानता हूँ अपेरेंटली उसमें डिपार्टमेंट की गलती है। डिपार्टमेंट ने उसे फार्म भराया, 13.84 लाख करोड़ रुपया उसने जो कुछ भी डिक्लेयर किया, डिक्लेयर कर दिया। उसके बाद में उसकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट उससे लेनी चाहिए थी, वो लेने का जब वक्त आया तो उसने कहा कि मेरे पास पैसा नहीं है, तो उसके ऊपर रिलाई नहीं करना चाहिए था, उसकी सारी ट्रैक रिकॉर्ड या सब कुछ देख करके उसका वो करना चाहिए था।
अश्विनी जी प्लीज आधी मिनट रुकना, क्योंकि मैं ये कहना चाह रहा हूं, इसमें सरकार टेक्निकली कुछ नहीं कर सकती।
मानचंद जी, हाँ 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 जी,
सरकार ने पहले कहा था दृढ़ता के साथ में कि ऐसे लोगों को हम पूछेंगे नहीं कि आपकी रकम कहां से आई। अब पूछ क्यों रही है वो?
नहीं नहीं, वो तो
अब जब ये बात सुनिए सुनिए जरा, क्योंकि मैं आज बोलने की स्थिति में नहीं हूं। इसका पूछ रही है, इसका कोर्ट में बचड़ खाएगी, वो
जी आराम से, हाँ
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है, नहीं नहीं ऐसा नहीं।
पिटाई खाएगी। ये मैं कह रहा हूं आपसे, मेरी बात सुनिए, बात सुन लीजिए।
हाँ,
एक बार हो जाए, ठीक है, हम जवाब लेते हैं।
अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि सवाल यह आ रहा है कि वो पूछ कैसे सकती है?
हाँ, क्या सिर्फ इसी तथ्य पर छोड़ दिया जाना चाहिए?
वो 30 इसलिए पूछ सकती है कि 30 नवंबर तक उसको पहली जो है इंस्टॉलमेंट इनकम टैक्स की देनी थी, वो पैसा नहीं दे पा रहा है,
हिसाब तो होगा।
आपने कहा पूछेंगे
चलिए
उसने सरेंडर कर दिया कि
नहीं,
सुरेश जी, जनधन खातों का भी मसला है और इस तरह के भी मसले हैं, दोनों मसलों को अगर लेके देखा जाए तो सरकार की जांच क्या सुस्त रफ्तार है?
मेरे पास पैसा नहीं है। उसने खुद ने माना है कि मेरा नहीं था।
वो कोर्ट तय करेगी, सरकार तय नहीं करेगी कि मेरा है कि नहीं है।
सरकार की जांच दब चुकी है, सरकार सिर्फ पैसा
देखो
पुलिस के सामने ऐसे ही बोलते हैं।
पकड़ के काम पूरा कर रही है, जो पीछे इसके पीछे जो है उनका क्या होगा?
अश्वनी जी, मैं खंडेला जी की बात से सहमत हूँ। मैं खंडेला जी की बात से सहमत हूँ। सरकार ये योजना लाई कि आप सरकार में पैसा जमा कराएं, आप कहाँ से लाए, किसने दिया, कहाँ से क्या, कुछ भी सरकार नहीं पूछेगी। उन्होंने डिक्लेयर कर दिया। सा का मामला सा से जुड़ा हुआ है।
शाह ने किस्त नहीं भिजवाई तो शाह जमा नहीं कर पाया।
शाह वाले मामले पर मैं बोलना चाहूंगा एक मिनट।
हाँ हाँ जी बिल्कुल।
और जैसे सरकार में जनधन खाते में अगर गलत पैसा जमा होता है, सरकार को सख्त कार्रवाई करके पैसा निकलवाना चाहिए। लेकिन सरकार बार बार ये वो कर देंगे, देश का प्रधानमंत्री ये बोले, इस राष्ट्र का राष्ट्राध्यक्ष ये बोले कि जिसके खाते में भी आपका दूसरा आदमी पैसा जमा करा दे उसको लौटाना मत। क्या देश में अराजकता लाना चाहते? आज आपस में उधार लेके क्या पैसे जमा नहीं कराते हैं, व्यापार नहीं चलता है। अश्विनी जी, मैं कहना चाहूंगा कि इस टाइम पे देश की जीडीपी की जो खंडेला जी कह रहे थे, ठीक बात कर रहे थे, व्यापार चौपट है, लोग सड़कों पे हैं, भूखे घूम रहे हैं, खुद का पैसा खुद खर्च करने के लिए जेब में पैसा नहीं है। और जो शंकर जी बात करें ना, ये तो सटा का मत बोल रहा है, सटा के नशे में बोल रहे हैं।
नहीं, सवाल यही है, नोटों के सौदागर पर कार्रवाई नहीं होती। नोटों के सौदागर पर कार्रवाई नहीं होती। कोटा से हैं जितेंद्र नागर जी, नमस्कार।
हाँ नमस्कार, जितेंद्र नागर
हाँ बताएं सर।
जी। मैं बोलना चाहता हूँ कि जो रकम पकड़ में आ रही है, जैसे ट्रेन में आ रही है, बस में आ रही है, किसी के इसमें आ रही है, तो इस राशि को ही क्यों न बंटवाई जाए बैंकों में जो कमी आ रही है। और गरीब लोग लाइन में लगे हुए हैं, अमीर लोग तो कोई लाइन में लग ही नहीं रहा।
चलिए, क्या इसका प्रोसीजर हो सकता है? मैं शुक्ला जी से जवाब लूंगा, उससे पहले महेश शाह पर कुछ कहना चाह रहे हैं शंकर जी। शुक्रिया जितेंद्र जी।
मैं ये कह रहा महेश शाह के ऊपर पूरी स्थिति क्लियर करना चाह रहा हूँ। खंडेला जी शायद गलत ट्रैक पे थे, मैं अभी क्षमा करें मुझे। किसी से भी सरकार ने किसी ये कह दिया था कि हम किसी से भी कोई भी घोषित आय घोषित करेगा उससे हम कोई भी हिसाब नहीं लेंगे, किसी का नाम डिस्क्लोज नहीं करेंगे। उसने खुद ने चल करके कहा है कि मेरी कर रकम नहीं थी ये, और हमने जब पहले इंस्टॉलमेंट मांगी उसने इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने उसकी टैक्स की, तब उसने सरेंडर कर दिया कि मेरा पैसा नहीं था, ये तो किसी और का था। खुद ने कहा है चल करके, खुद का स्टेटमेंट है, कन्फेस किया उसने। ये हम थोड़ी मांग रहे हैं उससे कि भाई आप तो महेश शाह थे या कोई और
सारे कन्फ्यूज पुलिस के
और
थे, तो महेश शाह तो बाद में पिक्चर में आया है।
सामने, सरकार के सामने ऐसे ही करते हैं। अल्टीमेटली जाकर कोर्ट में डिसाइड होता है, जहां पे सरकारें पुश होती हैं।
नहीं नहीं, वो हो जाएगा, कोर्ट में
सुप्रीम कोर्ट क्या कह रहा है,
खंडेला जी आराम से, आराम से, कोई
डिसाइड हो जाएगा।
कैलकाटा हाई कोर्ट क्या कह रहा है,
दिक्कत नहीं, गला खराब है।
हाँ हाँ,
सुप्रीम कोर्ट क्या कह रहा है कि हम कार्रवाई करेंगे, आप जो इतनी बर्बादी कर रहे हैं आप, और सारे अर्थशास्त्री क्या कह रहे हैं बर्बाद हो रही है, और आप क्या कह रहे हैं, आप भी अंदर अंदर क्या कह रहे हैं कि मोदी ने हमको मरवा दिया।
नहीं कह रहे हैं,
यार तो आप क्या कह रहे
नहीं नहीं नहीं
गलत कह रहे हैं आप, हम नहीं कह रहे हैं ये, बिल्कुल
हैं, यूपी में 40 सीटों की बात हो रही है,
एक भी अर्थशास्त्री ने,
बिल्कुल नहीं कह रहे ये बात, आप
अरे ये आप जैसे लोगों
मैं अश्विनी जी कहना
गलत स्टेटमेंट दे
ने
चाहता हूं, एक भी
रहे हैं खंडेला
इसको बंटाधार कर दिया, आप
अर्थशास्त्री ने इस नोट
जी, आप गलत
क्या बात कर रहे हो? आप
बदलने के अभियान को सही नहीं बताया,
गलत स्टेटमेंट दे रहे हैं, नहीं कह रहे हैं कोई भी।
नहीं, ठीक है, हम तथ्यों पर बात करेंगे, तथ्यों पर बात करेंगे।
एक भी अर्थशास्त्री ने नहीं बताया, एक भी अर्थशास्त्री
हाँ
शासनाध्यक्ष कह रहा है खा जाओ
ने, अर्थशास्त्री के अर्थशास्त्री
खंडेला साहब,
अपने खाते में,
से बात करनी पड़ेगी।
हाँ खंडेला साहब,
ये
सिंगल
खंडेला
प्रधानमंत्री है।
देश के अर्थशास्त्री ने ये नहीं
साहब आ रहा हूँ, खंडेला साहब हाँ आ रहा हूँ, हाँ
मुझे एक बात बताओ खंडेला
हाँ
कहा कि ये
साहब,
क्या बताएं, बोलो
आ रहा
नोट बदलने
बोलो।
हूँ,
की
मुझे एक बात, एक मिनट, मुझे एक बात बताइए खंडेला साहब, जिस वक्त यहाँ पर राजस्थान में जमींदारी उन्मूलन जो है कहना विधेयक था आया था, उस वक्त जिनके पास में भी जमीनें थी, एक मिनट, जिनके पास में भी जो जमीनें थी उस वक्त क्या कहा था सरकार ने?
खंडेला साहब आ रहा हूँ, खंडेला साहब आ रहा हूँ, प्लीज। हाँ हम हाँ जी।
सरकार ने यह कहा था जिसकी जमीन है, जो खेती बाड़ी करता है वो उसी की जमीन मानी जाएगी, और कानून लाया ना।
उसकी हो गई क्या? हो गई थी लेकिन अब हो गई क्या? उस समय हो गई थी वो।
हो गई तो आज हम भी यही कह रहे हैं सरकार,
चलिए, मैं इस पर नहीं जाना चाहता, यह
क्या अरे आप नहीं
आज प्रधानमंत्री भी यही
मुद्दा आज की बहस से जुड़ा हुआ
कह रहे, आप तो
कह रहे हैं,
नहीं है।
कह रहे हो, मोदी कह रहा है, आप तो कुछ नहीं कह रहे हो, आप अपनी बात मत करिए, बीजेपी डिफेंड हो रही है, क्या
शुक्ला जी, मैं आऊंगा, सुरेश जी आपके पास आऊंगा, सुरेश जी आऊंगा
उस टाइम के देश के प्रधानमंत्री
बात कर रहे हो आप?
आपके पास आऊंगा।
जवाहरलाल नेहरू थे, इसलिए हो गई।
शुक्ला जी आपसे जानना चाहते हैं कि जो व्यवस्था की बात की जितेंद्र नागर जी ने, क्या बैंक में वो,
आज नरेंद्र मोदी जी ये कह रहे हैं।
नरेंद्र मोदी जी कह रहा मतलब नहीं होगा।
खंडेला साहब दूसरों को बोलने दीजिए, खंडेला साहब गला खराब है, दूसरों को भी बोलने दीजिए।
नरेंद्र मोदी ने कहा 165 लोगों को मैं साल भर में रिटायर कर दूंगा।
शुक्ला जी, क्या वो पैसा जमा किया जा सकता है जो पुलिस जब्त कर रही है, IT विभाग जब्त कर रहा है, या फिर ईडी की कार्रवाई में सामने आया? कम से कम नोटों की किल्लत तो खत्म होगी।
पारिक साहब, किसी भी चैनल को देखिएगा, कांग्रेस को बीजेपी से फुर्सत नहीं है, बीजेपी को कांग्रेस से फुर्सत नहीं है।
नहीं, मैं तो जवाब दीजिए, छोड़िए उसको।
मैं तो बैंक वालों के बारे में बात करना चाह रहा हूं।
हम्म
अभी एक दर्शक ने प्रश्न किया है, जो पैसा जब्त किया जा रहा है वो सिस्टम में क्यों नहीं डाला जा रहा।
हम्म
आज हमारे आर्थिक मामलों के जो सचिव हैं शशिकांत दास, उन्होंने ही बताया कि जो जो पैसा पकड़ा जा रहा है तुरंत सिस्टम के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए दिया जा रहा है।
हम्म
लगभग 5 लाख करोड़ रुपया छप के बैंकों में बंटने के लिए आ गया है। इसके बंटवारे का जो सिस्टम था वो थोड़ा सा गड़बड़ रहा, या कुछ लोग गलत थे जिन्होंने करोड़ों रुपया दे दिया और वो किसी ने अपने लॉकर में छुपा दिया या पकड़ा जा रहा है। और आप ये मान के चलिए, ये जो पकड़ा जा रहा है ये भी कि कहीं ना कहीं कोई कोई पीछे लगा हुआ है, कोई उन इनपुट्स मिल रहे हैं।
हम्म हम्म
आपको 2-3 जानकारियां मैं और देना चाह रहा हूं। 7,000 खाते ऐसे जिनमें 1 करोड़ रुपए से ज्यादा जमा हुआ है, कई लाख जनधन के ऐसे खाते हैं जिनमें बहुत ज्यादा पैसा जमा हुआ है।
हम्म
आप लोग एक एक जानकारी और दूं,
क्या इस बात का भरोसा दिला रहे हैं यहां से आप कि वो जब्त पैसा बैंकों में पहुंच रहा है?
सर 1% खाते हैं सर, ये जो फिगर बता रहे हैं 1% खाते हैं जिनमें एक्स्ट्रा मनी जमा हुई है, 1%।
शुक्ला जी, क्या वो पैसा बैंकों में पहुंच रहा है?
मैं आपको एक जानकारी, मैं आपकी
जब्त किया हो पैसा।
हम्म हम्म
जानकारी दे रहा हूं। एक अभी हमारे साथी भी सुन लें, STR return भेजते हैं हम, सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट।
हम्म
हमारे यहां से सारी बैंकों से STR भेजे जा रहे हैं। जिन जिन खातों में ज्यादा पैसा जमा हुआ है, जिन जिन खातों में संदेहास्पद पैसा जमा हुआ है, उसकी सबकी सूचना हम आगे भेज रहे हैं, है ना। और आगे भी इसकी मॉनिटरिंग हो रही है, उसी आधार पर ये पकड़े जा रहे हैं कि 15 खातों में 400।
क्या आप लोग अपने स्तर पर उन बैंकों पर कार्रवाई कर रहे हैं जहां से पैसा निकला, जो लीक हुआ है पैसा और बाजार में बल्क में पहुंच गया?
निश्चित रूप से कार्रवाई होनी चाहिए।
एक्सिस बैंक तो बिल्कुल बर्बाद बैंक है, HBC बैंक बर्बाद बैंक है।
कार्रवाई का उस
आपने क्या कर लिया उसका?
अब आप जैसे एक्सिस, जब आप एक्सिस बैंक की बात कर रहे हैं
उसमें जनता को बेवकूफ मत बनाइए आप उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते।
हाँ।
तो ये चर्चा आई एक्सिस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया जाए, पर आज इस स्थिति में आज इस एक्सिस बैंक का, आज एक्सिस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया जाए तो और ज्यादा अफरा तफरी मचेगी।
उसमें सारे के सारे धनी मानी लोग हैं, सारे पॉलिटिशियंस हैं, सारे उद्योगपति हैं, आप किसको बेवकूफ बना रहे हो? जनता लाइन में खड़ी है खाली। वही बात है,
जी,
इसीलिए आज
अब ये गुंडों को अगर मोहल्ले से निकाल दिया जाए तो दूसरा गुंडागर्दी करेगा।
चलिए चलिए, सुरेश चौधरी जी आपके पास आ रहा हूँ।
ये क्या तर्क दे रहे हैं आप?
क्या क्या स्थिति है और कहाँ गुमराह हो रहे हैं हम लोग?
ये क्या तर्क दे रहे हैं?
खंडेला साहब इत्मीनान से, आराम से
देखो अश्वनी
देखिए देखिए
पानी लीजिए आप।
जी चोर, मैं मैनेजर साहब की
हाँ, आ रहा हूँ शुक्ला
देखिए, एक मिनट,
बात सुन ली, शुक्ला जी की बात सुन ली, चोर को चौकीदार बना दिया।
जी आ रहा हूँ आपके पास जी।
आज बैंक का लाइसेंस कर देंगे तो ज्यादा अपराध। अरे आप चोरी कर रहे हैं, आप बदमाशी कर रहे हैं, आप जनता को परेशान कर रहे हैं और आप कह रहे हैं इसका लाइसेंस रद्द कर दे। क्यों किया जा रहा है ऐसा? ये देश की सरकार की जिम्मेदारी है कि उसका जो बैंक गवर्नर ने पुरानी करेंसी धारक को जितने पैसे दिए थे, धारक के पैसे अगर गलत हैं जांच होनी चाहिए, काला धन है तो टेक ओवर करना चाहिए, होना चाहिए, उसमें हम कोई खिलाफ नहीं है।
टेक ओवर कर ले, टेक ओवर कर ले।
लेकिन मेरा पैसा एक नंबर का पैसा, सही पैसा, सरकार में डिक्लेयर किया हुआ पैसा, वो मुझे क्यों नहीं मिल रहा है? इसमें कोई जवाब नहीं देना चाहता। उस गरीब को लाइन में क्यों खड़ा कर रखा है, उसका जवाब नहीं देता।
ये 13 दिन का और 13 दिन का और दौर है, एक तारीख तक वक्त दीजिए।
114 नहीं, सुनिए सुने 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 सुनिए जी, 114 लोग लाइन में खड़े होकर मर गए, उनका सरकार ने मुआवजा डिक्लेयर किया क्या? क्या गुनाह था उनका?
70 से ज्यादा बैंक कर्मचारी अधिकारी मर चुके हैं, 70 से ज्यादा बैंक कर्मचारी अधिकारी
उनका क्या गुनाह था? उन कर्मचारियों का क्या गुनाह
अरे
पैरालिसिस और डेथ के कारण मर चुके हैं।
था?
स्ट्रेस से मर गए।
अरे हम उनके पक्ष में हैं। कोई
आप उनके बारे में भी बोलिए कम से कम।
हाँ बिल्कुल सही बात है, स्ट्रेस से मर गए वो।
किसी भी कर्मचारी मर गया, किसी की लाइन में आदमी मर गया, उस आदमी की क्या गलती है? सरकार ने आज तक मुआवजा डिक्लेयर किया क्या?
चलिए चलिए,
बैंक कर्मचारी पर इंड्यू इंश्योरेंस किया गया,
सरकार उनके लिए क्या कर रही है आज तक क्या किया?
अगर आप लोग इत्मीनान रखेंगे तो शंकर जी जवाब देंगे इस पे जी, फिर ब्रेक लेंगे। शंकर जी, ये स्थिति है, क्या सरकार को इन बातों का ख्याल है?
मुआवजा डिक्लेयर करवा लो शंकर जी।
37 दिन हो गए, 13 दिन और इंतजार कर लेंगे, लेकिन उसके बाद क्या इन 144 उन 70 लोगों को इंसाफ मिलेगा जो लोग आज नोटों की किल्लत का शिकार है? क्या उनका दर्द दूर हो पाएगा?
देखिए, बात यह है, प्रधानमंत्री जी ने पहले दिन ही अपने भाषण में साफ कह दिया था कि मुझे मालूम है कि इससे लोगों को तकलीफ होगी, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं। और एक बार नहीं, कम से कम 2-3 बार
7 दिन मांगे थे खाली,
हाँ सर, एक बार हो जाए बात जी।
पब्लिक उसमें भी कह दिया। और उन्होंने कहा 50 दिन का मुझे पूरा समय चाहिए,
हाँ
उस दिन नहीं कहा 50 दिन बाद में कहा 7 दिन
50 दिन
खंडेला साहब, खंडेला
कहा था।
का समय चाहिए।
साहब, हाँ
तो सर फैक्ट तो बताऊंगा ना, 7 दिन कहा था।
तो जवाब तो मेरे को देने दो साहब,
हाँ, फिर 50 दिन हुआ, फिर 50 दिन हुआ।
अरे सर 7 दिन झूठ मत बोलो ना आप, 7 दिन कहा
आप बोल देना।
आप बोलना,
था उन्होंने।
नहीं,
आपको मैं आऊं तो
ये झूठ
झूठ
बोलना आप जी, बोलने
बोल बोल के तो यहाँ पहुंचे हैं।
तो इसलिए उन्होंने साफ साफ कह दिया था कि 50 दिन ये पूरे चाहिए, 50 दिन में ये लगभग सारी चीज़ें सेटलाइज हो जाएंगी।
दीजिए, मैं आऊंगा आप दोनों के पास। हाँ,
और आज की तारीख में बैंकों में वो मारामारी, वो पैसे की स्थिति वो नहीं है कि भाई बहुत ज़्यादा लोग भीड़ में हैं या पैसा लेने जा रहे हैं। मैंने आपको पहले भी अभी बातचीत में बताया था कि मैं खुद आज बैंक में गया था 20,000 रुपये लेने के लिए और तुरंत जा कर के लेके आया, उसमें कोई लाइन या कोई ऐसी चीज़ नहीं थी।
हफ्ते में 24,000 मिल जाते हैं।
तो दूसरी बात, एक्सिस बैंक की, मैंने तो 20,000 रुपये लिए थे, 24,000 की बात नहीं है।
मुझे ये भी पता है जो घर पहुंचा है लोगों को, ये भी मुझे पता है। इसका मतलब ये कोई कॉमन बात नहीं है।
दूसरी बात यह है कि जो एक्सिस बैंक की बात करी थी, सरकार ने साफ साफ कहा है कि हम बैंक का लाइसेंस बिल्कुल रद्द नहीं करेंगे। सरकार की तरफ से ऑफिशियली स्टेटमेंट लोकसभा में आया है, उन्होंने कहा अगर टेक ओवर करने की या अदरवाइज कोई करने की बात होगी तो हम करेंगे। उसके 29 अधिकारी अभी तक सस्पेंड किए जा चुके हैं एक्सिस बैंक के, और इसके अलावा जो बाकी बैंकों के सस्पेंड हुए हैं। तो सरकार एक्शन तो अपनी तरफ से ले रही है। अब समाज का ये एक समाज है, समाज के अंदर भगवान राम के टाइम में भी अपराध होते थे और उसके ऊपर एक्शन होता था।
चलिए, मैंने लेकिन लोगों से पूछा था कि क्या बैंक बेलगाम है और ये लगाम कैसे कसी जा सकती है। एक ब्रेक, आखिरी दौर में जवाब के साथ।